Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइज हमेशा ही से ही हम इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को एक कवर करते हैं। आज हम एक बेसिक टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं आपसे। वो बेसिक टॉपिक क्या है कि हमें कैल्शियम की बोन्स अपने डॉग को देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए, क्या उसके फ़ायदे होते हैं, क्या उसके नुकसान होते हैं। तो गाइज़ हम इस वीडियो में इस इन सब के बारे में चर्चा करेंगे। तो गाइज़ सबसे पहले मैं आपको एक बोन्स दिखा देता हूँ जो मार्केट में भी अवेलेबल रहती है। मंचूस इसके ऊपर लिखा हुआ है या मंचस भी आप बोल सकते हो। इसमें प्राइस भी मेंशन है, 160 का ये है, यानी स्मॉल है। इसके अंदर सिक्स पीसीज हैं, क्वांटिटी इसमें थ्री बताई गई है। अब ये न्यूट्रिशनल मंचूस स्नैक्स भी आते हैं इसके और काफ़ी अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स देती है और 100% मेड इन इंडिया का ये दावा करती है, जो है भी आप चेक भी कर सकते हो गूगल के ऊपर या अदर साइट्स के ऊपर, ठीक है। तो गाइज़ अब मैं बात करता हूँ calcium bones हमारे डॉग को हम क्यों दें। देखिए गाइज़ कई बार क्या होता है, हम जो फीड सप्लीमेंट्स प्रोवाइड करते हैं या जो हमारी जो डाइट होती है हम डॉग को जो प्रोवाइड कर रहे हैं डे टू डे, उसमें कहीं ना कहीं एक कैल्शियम का लेवल कम रहता है। यानी उस कैल्शियम के लेवल कम होने की वजह से हमें उस कैल्शियम के लेवल तक पहुंचने के लिए एडिशनल एक्स्ट्रा अमाउंट में कोई ना कोई कैल्शियम तो देना पड़ेगा, या हम उसे कोई सिरप की फॉर्म में दें, यानी कैल्शियमस, जो मैंने आपको कैल्शियम की एक बेस्ट से बेस्ट सिरप बताई थी, आपको डिस्क्रिप्शन में उसका मैं लिंक भी दे दूंगा, आप क्लिक करके उसे देख सकते हैं। वैसे ही अगर बाई चांस हमारे पास ये अवेलेबल ना हो और हमारे पास बोन्स अवेलेबल हो, देखिएगा इस जो रियल की जो बोन्स होती है यानी चिकन वगैरह की, जो वो दे रहे हो आप तो सबसे बेस्ट है। अगर वो नहीं अवेलेबल हो, आप नॉन वेज नहीं अलो करते हो आपके घर में, तब आप ये जो बोन्स होती हैं आर्टिफिशियल बोन्स, आप इनका यूज़ कर सकते हैं। बहुत हेल्पफुल होती है आपके डॉग की बोन्स की ग्रोथ के लिए, उनको काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाती है और जो मसल्स के अंदर जितना भी जो सॉरी बोन्स के अंदर जितना भी कैल्शियम का जो कंटेंट होता है उसको भी इंक्रीज़ कर दिया, जो एक लेवल पे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके डॉग के लिए कि कैल्शियम की बोन्स होना इंपॉर्टेंट है। तो देखिए गाइज अब कैल्शियम हम दे रहे हैं, अब इसके कुछ नुकसान भी हैं इस बोन्स के। देखिए गाइज नुकसान ये है कि फर्स्ट फर्स्ट टाइम जब आप अपने पपी को या आपका डॉग मान लो फोर से फाइव मंथ का है, आप उसे दे रहे हो, <clears throat> then क्या हो सकता है उसके जो मसूड़े होते हैं यानी जो गम्स होते हैं या जो तिथ के जो बीच वाला जो पार्ट होता है उनमें से कई बार ब्लीडिंग आनी स्टार्ट हो जाती है। देखिए इस घबराने की कोई बात नहीं है, ये नॉर्मल है। फर्स्टली जब कोई भी हार्ड सब्सटेंस आपका डॉग खाएगा, एज ए ह्यूमन बीइंग ही क्यों ना लगा लो, आप खुद ही लगा लो, अगर आप एक हार्ड सब्सटेंस खा रहे हो, मान लो आप एक गन्ना खा रहे हो, तो कई बार ब्लीडिंग हो जाती है कई केसेस के अंदर। वैसे ही डॉग के अंदर भी जब गम्स जो हैं, जो मसूड़े हैं या जो वहाँ पे जितने भी प्रेजेंस है, जो जो भी टिश्यूज़ हैं, जो भी सेल्स हैं, उनमें उनमें प्रेशर पड़ता है और काफ़ी हार्ड चीज़ है ये, क्योंकि बोन है तो बोन हार्ड तो होती ही है। तो इसलिए डॉग के जो टीथ के अंदर से ब्लीडिंग आनी स्टार्ट हो जाती है। घबराने वाली कोई बात नहीं है, ये बेसिक ही होता है। तो देखिए गाइस, अब जैसे हम बात कर रहे थे इसके डिसएडवांटेजेस के बारे में, तो फर्स्ट तो डिसएडवांटेज यही है कि आपको ब्लीडिंग देखने को मिलेगी। सेकंड गाइस, इसका डिसएडवांटेज ये है कि आपका डॉग कई बार हड़बड़ाहट में इसे निगल लेता है। आपको ये अवॉइड करना है, यानी वो निगले ना, आपको इस लेवल पे थोड़ा सा ध्यान रखना है उसका, ठीक है, ताकि वो उसे चबा के खाए, यानी जितना ज़्यादा च्यू करेगा उतना बेनिफिट है उसे। अब एकदम से निगल लेगा उसका कोई बेनिफिट नहीं है, ऐसा नहीं है वो डिज़ोल्व नहीं हो जाएगी, डिज़ोल्व हो जाएगी, इस ये भी घबराने वाली कोई बात नहीं है, अंदर जाके डिज़ोल्व हो जाएगी। बट अगर वो च्यू करके इस चीज़ को खा रहा है, यानी इन बोन्स को खा रहा है, जो आर्टिफिशियल जो मैंने आपको बताई, इन बोन्स को खाने से जो कैल्शियम कंटेंट है वो उस सलाइवा के थ्रू, यानी जो सलाइवा के अंदर अमाइलेज एंजाइम होता है वो उसे भी एनहांस कर देता है, उसकी क्वालिटी को और इम्प्रूव कर देता है। और जो टिथ की या जो गम्स क्वालिटी होती है उनको भी बेस्ट से बेस्ट मेंटेनेंस प्रोवाइड करता है और अंदर जाके कैल्शियम के लेवल को भी अप्रूव करता है या उसे इंक्रीज़ करता है। तो गाइज़ इसके डिसएडवांटेजेस मैंने आपको बता दिए, फ़ायदे तो इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं क्योंकि कैल्शियम कंटेंट है, कैल्शियम के बारे में आपको पता ही है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है calcium bones के लिए। फास्फोरस भी एक हद तक काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है। अगर ये भी ये हम ना दें या बड़े एनिमल्स के अंदर भी अगर हम देखते हैं कि कैल्शियम की अगर कमी हो जाती है, लाइक रिकेट्स एक बीमारी होती है, ऑस्टियोमलेशिया एक बीमारी होती है, हाइपोकैल्शियमिया एक बीमारी होती है, तो ये कुछ बीमारियों से सफ़र करना पड़ जाता है। इसलिए गाइस ये एक छोटी सी मैंने एक क्लिप बनाई, क्लिप क्या छोटी सी वीडियो है ये, ठीक है, जिसके थ्रू मैं आपको बताना चाहता था कि ये जो मार्केट के अंदर बोन्स अवेलेबल होती हैं इनकी क्या अहमियत होती है आपके डॉग की बॉडी के अंदर। तो गाइज़ आप घबराएं नहीं, इन बोन्स को ले आएँ, कोई ज़्यादा डिसएडवांटेजेस नहीं है इसके, बेनिफिट ही कहीं ना कहीं आपका डॉग इसे बड़े चाव से खाएगा। और बहुत अच्छी बात है ये कि आप अपने डॉग की केयर कर रहे हो, केयर करने के लिए आप इतनी वीडियोस को देख रहे हो, नेट पे सर्च कर रहे हो मुझे अपने डॉग को क्या देना चाहिए क्या नहीं देना चाहिए, तो उसमें एक calcium bones के बारे में आप पक्का आपको स्क्रीन पे ज़रूर शो होगा किसी भी यूट्यूब वीडियो पे कि आपको calcium bones देनी चाहिए। तो गाइज आप दो, और मैं बता रहा हूँ अगर आपने बोन्स दे दी हैं, अब इसके इंटरवल की बात करते हैं, यानी हम बोन्स कब दें। देखिए इस दिन में आप सिर्फ एक बोन दें, आप डेट एक दिन छोड़ के एक दिन आप दे सकते हैं, रेगुलरली मत दें, उसे उसे हैबिट हो जाएगी आपके डॉग को, जिससे वो आपको दुखी करेगा। यानी अगर इमरजेंसी में वो आपके पास ख़त्म हो जाती है तो आप नहीं ला सकते, उसे नहीं प्रोवाइड कर सकते, तब ये काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आपके डॉग को आ सकती है और आपको भी इसमें प्रॉब्लम आ सकती है।
तो उसे हैबिट ना लगने दे, इसलिए आप एक डे का इंटरवल रखें और आप उसे ये प्रोवाइड करें। होप आशा करता हूँ गाइज़ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। इसी तरह की वीडियो मैं अपने चैनल पर डालता रहता हूँ। आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, आप अगर नए हैं तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना वीडियो को, और जब भी व्यूज़ देख व्यूज़ करें तो आप ज़रूर कमेंट कीजिए। अगर कोई आपको डाउट हो, कोई भी क्यूरी हो तो आप मुझे डीएम कर सकते हो, मेरी इंस्टाग्राम आईडी पे डीएम कर सकते हो जो आपको शो हो रही होगी स्क्रीन के ऊपर। तो thank you so much guys for watching my video and please do like, subscribe and comment. Bye bye, जय हिंद, जय भारत।